आउन्स खाती हम आईल बनी कि जितना से जितना हो सके वह सब मदद करी हो बच्चा के ताकि यो बच्चा जल्दी से ठीक हो कि हमने के बीच में खेलल सुरू कर दे और हम एक खाती लाई बनी कि हम जितना कंपणी के गाना दी ही ले अदेता नि सबसे रिक्वेस्ट यह बाद क कि रहो लोगिन हमार पेमेंट कौम का दी चाहे मद दी लेकि वो गाना के पैसा आयांस के खाता में डाल दी उनका पापा के खाता में डाली ताकि वो लईक्या के जादा से जादा मदद हो सके ऐसे जे एक बात के खुशी भी वह हमके कि जो आज तक ले कलकार बंदू से कि हर कलकार आजे कुछ कलकार हर कलकार तो निखन जा पाऊता लेकि जे भी फिरी बा जे बिहार में बा हम हूं रहती तो हम हूं जेती लेकि हमारे टीम से जितना भी हो सकता हम मदद कराई के कोशिस करता नि मदद करत भी बानी लेकि हम चाहता नि कि हमारे कंपनी नहीं तो 25 से 30 को company बाद, वो company से request करता है कि आप हमें गाना का पैसा देजिये, मत देजिये, लेकि उस बच्चे का मदद करिये, ताकि हमारा घर का बच्चा है, हमारे बिहार का बच्चा है, और हमारा धाई तो बनता है, हमारे भजपुरी समाज का बच्चा है, तो हमारा धाई तो बनत चाहता हूं और मैं कुछ कलकार बंदू अपने जो भाई हैं उनको भी भीर सरसुक कामना देना चाहता हूं को इस मोहिम को चलाए वो और इस हद तक लेकर गई कि आज सब लोग मदद कर रहे हैं उस मीडिया कर परभारी मेडिया के जितने भी परभारी हैं जो लोग इस जाग बच्चे का मदद हो रहा है और मैं फिर से एक बार कह रहा हूं अपने कंपनी मालिकों से कि आप लोग लीज उस बच्चे का मदद करिए क्योंकि हम सब का बच्चा है वो और जो अन्स है हमारे सब के अंदर है और मैं अपने भाईयों से कहना चाहता हूं जो हमारे संगीत स तरिसे जुड़ा हैं कि आप कुछ जैसे ञחति कि अप गाना है लुटाने से वा बच्चा नहीं बचएगा हमें उसका मदद करना पड़ेगा कि गाना लुटान गा क्योंकि उसकी बिमारी बहुत भहाना है। बहुत हलकी नहीं है कि उच्छे महीना बरदास कर पाएगा। तो आप वो गाना ना गा, के आप कोई लोग गित गाई है, देवी गित गाई है, छट गाई है, जो भी गाई है। गा के आप company को बीज़ कर और उस payment को डोनेट कर दीज़े उस बच्चे के लिए उस बच्चे का help हो जाएगा तो तुरंत help की जरूरत है हमें गाना गा के 6 महीना वेट तो कोई नहीं करेगा ना तो इसलिए मैं चाहता हूं कि ये घड़ी जो है हम सब को एक जुट होके और बड़ी अच्छी बात है कि बिचार धरा बदल रहे हैं समाज के और सबको बदलना चाहिए मेरे काने का मतलब कि हम सबका दई तो बनता है ये कलकार बंदू वो चाय जो भी हो वो बनता भी है जंता के आसिरवाद और प्यार से और उसी जंता में से वो एक बच्चा है हमार कि उसके माबापने भी हमें कभी प्यार दिया है देते हैं तो हमारा भी दवित बनता है कि उसकी दुख और सुक में साथ रहे हैं तो इसलिए मैं चाहता हूं कलकार बंदू से खास करकर कि गाना गा के नहीं गाना गा के बेचिए ना आप लाक रुपे में दो लाक में बेचते हैं या 5 लाखे या 10 जितने में बेचते हैं आप वो बेच कर तुरंत उसके के लिए हैल्फ करिए ताकि उस बच्ची को ज्यादास ज्यादा है सहो सके तो मेरी मेरी प्रियासे मेरे टीम शुरू दिन से लगी हुई है कि सारी फांडेशन के तरफ से जो भी मदद हो रहा है लेकि मैं फिर से एक बर कहरा हूँ अपने कमपनी मालिकों से जिन के पास मेरा गाना जाता है आप मुझे पैसा दिजिये मत दिजिये लेकि पिलीज उस बच्चे का मदद जितना हो सके आप एक गाना मेरे तरफ से लिजिए फिरी बट उपैसे उस बच्चे के लिए करिए ताकि उस बच्चे का ज्यादा से ज्यादा मदद हो सके हमारा तो का मेहनत है लेकि मुझे लगता है कि उसकी जीवन बहुत बड़े हैं तो और मीडिया पर भारे जितने इसे मोहीम को आगे बढ़ा रहे हैं मैं उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप जितना से जितना हो सके उस बच्चे के मदद के लिए आप अपने इस जगरुपता को जारी रखिये और ताकि लोगों तक ये चीजे पहुँच जाए और कुछ मदद हो सके सबसके हाथ और हम सबकाता ही तो बनता है हम इतने सारी लोग है और हम चाहें तो क्या एक बच्चा नहीं बच सकता है एक एक रुपय दान अगर पूरी बिहार करेगी तो साइद उस ब पेबल नहीं भी हैं जो सौ रुपय का ही च्छमता है उनकी मैं उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ तो आप सब भी रिक्वेस्ट करकर और उस बच्चे को बस अपने गोद में खेलाने के लिए आजीवन भर प्यार करने के लिए उस बच्चे को एक बलिदान दे दीजी आप आसिरबात के रुप में दे दीजी और मैं भीख मांग रहा हूँ आप सबसे कि उस बच्चे का एक चाचा होने के नाते में रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमसे जो हो सक्राय में कर रहा हूँ आप थोड़ा थोड़ा करके सब लोग अगर करिएगा तो साइद उस बच् को देखने के बाद लगता है कि वो कितना खिल खिलाता चेहरा है उसका उस बच्चे को हमाजीओं देखना चाहते हैं हम जब तक जियें वो बच्चा हमारे बीच में रहे हम ना भी जियें तब לबाका एक नागलिक बनके आपका बेटा बनके और आप सब के गोद में खेले तो प्लेज सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लेज आप सब और मेडिया परभारी से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लोग प्लेज इस मोहिम को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाईए ताकि उस बच्चे का बंदत हो सके तलकार बंदू को फिर से धन्यवाद दे रहा हूं कि आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हूं इसाही करने की जरूरत है हम सबको कि जो हमें बनाया है उसके बीच में हमें जाकर उसका हेल्फ करना चाहिए यह एक बीमारी की बात नहीं है जिस भी जो भी प्रॉब्लम में हो हमारे बिहार का नागरिक या यूपी का नागरिक या हमारे भासा का नागरिक चाहे हो जिस देश में रहता हो जिस पर देश में रहता हो हमें उसकी मदद करनी चाहिए और ये बहुत अच्छा लगा और खेसारी फॉंडेशन को भी मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ जो मेरे से जुड़े हुए है कि आप लोग सुरू दिन से बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं बचे के लिए और करने की जरूवत है इस महीम को छोड़िये मत इस महीम को चलाते रहे हैं इस महीम को और आगे तक लेके जाए ताकि जादा से जादा उस बचे का मदद हो सके मैं आज लाइब में किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ तो प्लेज आप दुखी मत होएगा क्योंकि मैं किसी और मरधयम के लिए लाइब आया हूँ और किसे दिन हम लोग खुशी मुड़ साहेंगे तो आप सबको बिल्कुल आप सबका नाम लोगा आप सबको प्यार करोंगा आप सबका प्यार तो किसा मुझे मिलता है तो मैं किसारी फॉंडेशन को दिल से धन्यवाद भी देना चाहता हूं कि किसारी नाम जरूर है लेकिस फॉंडेशन में बहुत सारे लोग जुड़े हूं जो कि शुरू डे से इसकारी को कर रहे हैं तो आप लोग बधाई के पात रहें और जो भी किया उस बच्चे के लिए और कर भी रहें और अभी करने की जरूरत है जब तक वह 16 कडूर नहीं हो जाता है उस बच्चे को हम वह इंजक्शन नहीं दिला देते हैं तब तक हम चैन से नहीं वैठेंगे और इस सबका देटों है प्लीज आप लोग उस बच्चे के लिए ज पलपल की खबरों के लिए अब सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पुवांचर लाइब को